वक्फ संशोधन एक्ट को लेकर के संसद में जमकर के हंगामा हुआ। इतना ही नहीं, बयानबाजी का सिलसिला लगातार जारी है। यहाँ तक कि मस्जिदों से ऐलान भी किया जा रहा है और लोगों को समझाने का प्रयास किया जा रहा है कि वक्फ एक्ट आया तो मुसलमानों को क्या नुकसान हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ bangladesh में हिंदुओं का नरसंहार लगातार जारी है, लगातार उनके ऊपर अत्याचार किए जा रहे हैं, लेकिन कोई भी विपक्षी दल इस पर कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है, ना ही सदन में बात करने को तैयार है और ना ही कोई तीखे बयान सामने आ रहे हैं। तो ऐसे में सवाल ये उठता है, हिंदू क्या सिर्फ राजनीति के लिए है? तमाम लोग हमारे साथ मौजूद, उनसे बात करते हैं, जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर वो क्या सोचते हैं। भाई साहब, ये बताइए कि जब बात वक्फ बोर्ड की होती है, तमाम विपक्षी दल एक साथ आ जाते हैं, संसद में विरोध करते हैं, लेकिन हिंदू हितों की बात कोई नहीं करता।
ये ज़रूर करना चाहिए, हिंदुत्व की ज़रूर बात करना चाहिए। वक्फ बोर्ड में यह जो नियम लाया गया है उसको देश की संपत्ति उसको देश में रहनी चाहिए, उसको वक्फ बोर्ड के अंदर नहीं रहनी चाहिए,
वक्फ बोर्ड में होनी चाहिए, केंद्र सरकार उसको दे, उसकी देख रेख करे।
देख रेख करनी चाहिए।
ऐसा ये बताइए कि जिस तरीके से bangladesh में लगातार हिंदुओं पर हिंदू हिंसा का शिकार हो रहे हैं, ऐसे में क्यों क्यों चुप है राहुल गांधी, क्यों चुप है अखिलेश?
नहीं, देश की सरकार को भी एक कड़े तरीके से मुद्दा उठाना चाहिए और देश के जो भी विपक्षी दल हैं उनको सबको एक एकजुटता के साथ अपनी बात कहनी चाहिए और उसका विरोध करना चाहिए।
मतलब ये बताइए, जिस तरीके से वक्फ वक्फ एक्ट को लेकर के लगातार विरोध हुआ, संसद में बड़ा हंगामा हुआ, लेकिन bangladesh के मुद्दे पर इस तरीके का ना विरोध देखने को मिला, ना हंगामा देखने को मिला, क्या लगता है हिंदुओं के नाम पर सिर्फ राजनीति है?
बिल्कुल से आपने बिल्कुल सही बात उठाई है कि हिंदू धर्म के लिए, सनातन धर्म के लिए हमारे जितने भी bangladesh में माताएं बहनों के साथ अत्याचार हो रहा है, उसमें उनको कांग्रेस सरकार को उनको ये दिखता है कि गाजा में जो हो रहा हमला उनको वो दिख रहा, उसमें कोई नहीं, उसमें बोल रहे हैं, मगर जो हमारे bangladesh में माताएं बहनों के साथ जो गलत हो रहा, निहायत ही गलत, शर्मनाक ये घटना हो रही है bangladesh के अंदर, उसमें ये विपक्ष के लोग बिल्कुल से आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। केंद्र सरकार का और हाथ और मनोबल और तेज़ी से उनको मजबूत करना चाहिए, साथ में आवाज़ उठाना चाहिए, ये देश हित की बात है ये।
मुस्लिमों पर कोई बात आएगी तो एकजुट हो जाएंगे, हिंदुओं की बात नहीं करेंगे लोग।
जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। हिंदू समाज के लिए कोई भी खड़ा नहीं होता है और मुस्लिम समाज को भी ये आवाज़ उठानी चाहिए किसी हद तक की। आप हिंदुस्तान में रह रहे हैं, आपके ही बीच में हमारे आपके लोग रह रहे हैं, कम से कम उनको ये सोचना चाहिए कि bangladesh में है तो हिंदू भाईचारे के, इनको एक मिसाल यहाँ के मुसलमान समाज को देना चाहिए।
मतलब क्या लगता है क्यों ऐसा होता है कि जब हिंदुओं के हिंदुओं पे हमला हो, कुछ भी हो तो विपक्ष बोलता नहीं है, लेकिन मुसलमानों पर जरा सी आँच आ जाए तो हो हल्ला शुरू कर देता है?
सारी गलती हिंदुओं की है, जहाँ पे हम आपस में ही बटे हुए हैं। अगर हम एक दूसरे के साथ अगर खड़े होंगे तभी बाकियों को सबक मिलेगा और किसी से शिकायत करने की ज़रूरत नहीं, हम सबको एक होने की ही ज़रूरत है। अल्टीमेटली
क्यों अखिलेश यादव राहुल गांधी नहीं?
हम किसी के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। क्या उनके लिए ये कहूँगा, खाली वो छोटे से वोट बैंक को लेकर के इतने पॉजिटिव हैं और हिंदू इतना बड़ा होने के बाद भी वो जीरो को समझते हैं। क्यों? क्योंकि हिंदू बटा हुआ है आपस में ना। हम सिर्फ अपने से अभी शिकायत करेंगे, दूसरों को सलाह नहीं देंगे। सियासी ताकत नहीं भैया, अपनी हर चीज़ पे जो भी चीज़ जायज़ नाजायज़ है उसका सही फैसला एक होने के बाद ही होगा।
चीज़ों को समझने की ज़रूरत है।
भाई साहब, क्या लगता है आपको, ऐसा क्यों है देश में कि विपक्ष जब भी क्या कहते बात होती है मुस्लिम मुसलमान हितों की तो वो एकजुट हो जाते हैं, लेकिन हिंदुओं के लिए बात नहीं करते?
आज बड़ा शर्म के विषय है कि हमारी कांग्रेस के जो ये बैठे हुए विपक्षी दल, जैसे कि सलमान खुर्शीद, इनका बयान आ रहा है कि ये यहाँ भी हो सकता है जो bangladesh में घटित हुआ। और बहुत शर्म की बात है कि ये लोग, इनके ऊपर कोई कार्रवाई केंद्र सरकार नहीं कर रही है। आज हम लोग का विषय आया तो आज हमारा संघ परिवार वहाँ पे चिंता कर रहा है, मनन कर रहा है, देख रहा है कि जो ये हो रहा है उसके पीछे हम क्या कर सकते हैं। एक संदेश भी भेजा गया है, सरकार भी तब जागी हमारी वहाँ पे कोशिश कर रही है किसी तरह हमारे ऊपर अत्याचार कम हो। कल जैसे कि उनका गठन हुआ उनकी सरकार का अनौपचारिक रूप से, और देखा जा रहा है कि मतलब कितना मतलब हम इनके लिए कर सकते हैं। मोदी जी ने प्रयास किया कि हो सकता है।
सलमान खुर्शीद का जो बयान है उसको संज्ञान में लेकर के उस पर कार्रवाई करनी चाहिए, आप कह रहे हैं।
बिल्कुल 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 होनी चाहिए। सलमान खुर्शीद क्या, मणिशंकर अय्यर ऐसे लोग भी बड़ा गंदा बयान दिया, क्या अच्छी बात है ये? बहुत ख़राब बात है ये।
भाई साहब, आपको क्या लगता है क्यों ऐसा हो रहा है?
ऐसा विपक्ष की तो शुरू से मानसिकता यही रही है, चाहे वो अखिलेश यादव हो या राहुल गांधी हो, ये उनके खुद के फादर जो उस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तो उनको इन किसी बातों से कोई मतलब नहीं है। उनको तो ये लगता है कि बस हम किस तरह से अपनी वोट बैंक को समेट के रखें, बस उसी लिए वो राजनीति कर रहे हैं। उनको देश से, धर्म से, किसी बात से कोई मतलब नहीं है। वो तो पाला खींच के राजनीति करते हैं कि हम सिर्फ एक वर्ग के लिए बने हुए हैं। उनको कोई मतलब नहीं सनातनी का क्या नुकसान हो रहा है, उनके साथ क्या अत्याचार हो रहा है। जबकि सैकड़ों बीघे ज़मीन वक्फ बोर्ड की है, उसके लिए ध्यान है उनको, लेकिन और देश के बाहर क्या हो रहा है। जबकि हमारे यहाँ अमित शाह जी के यहाँ अभी संघ परिवार ने बैठक करी और कहा कि वो उनके लिए कुछ किया जाए जो वहाँ पे परिवार परेशान हो रहा है। हम लोग तो प्रयास कर रहे हैं, मोदी जी ने आह्वान किया और संज्ञान भी लेने की बात करी वहाँ के प्रधानमंत्री जो अभी बने हैं कि आप इसका ध्यान रखिए कि वहाँ पे हिंदुओं पे अत्याचार नहीं होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं उस चीज़ का दबाव है, वो है, लेकिन अभी तो फ्री है ना वो लोग।
विपक्ष को भी एकता दिखानी चाहिए, वो भी इस मुद्दे पर एक होना चाहिए।
विपक्ष तो बिल्कुल, वो तो सिर्फ एक अपने मुद्दे पे एक है कि अगर आ, मुस्लिम वर्ग है या कोई और वर्ग, उनके लिए तो हम एक हैं, बाकी चीज़ों के लिए एक नहीं है। हाँ, मतलब सच कहने में भी उनको परेशानी है।
सच कहने में क्यों परेशानी है दादा, आपको क्या लगता है क्यों परेशान क्यों परेशानी है, क्यों विपक्ष सच भी नहीं बोलता है?
वोट नहीं मिलेगा, केवल वोट की राजनीति हो रही है। इस हिंदुस्तान का दुर्भाग्य है कि एल ओ पी जो हमारा है, जिसको बोलना चाहिए हिंदू हित के लिए, देश हित के लिए, वो बिल्कुल बनियान पहन के घूम रहा है। कोई मर्यादा इस देश की उसको नहीं है। केवल अपनी एल ओ पी की कुर्सी और केवल कांग्रेस पार्टी का बचाव, यही उसके दिमाग में है केवल। और ना हिंदू हित की बात कर रहा है, ना देश हित की बात कर रहा है।
लेकिन मुस्लिमों के हितों की बात कर रहे हैं।
केवल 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 मुस्लिम हितों की बात कर रहा है। इस देश की सबसे सर्वोच्च संस्था पार्लियामेंट, पार्लियामेंट में वो कह रहा है हिंदू हिंसक है, हिंदू हिंसक है। इस देश का दुर्भाग्य है कि ऐसे लोगों को इस देश का लोकसभा में विपक्ष का नेता बना दिया गया, जिसको न मर्यादा का ध्यान है, न अपनी भाषा का ध्यान है, न समाज का ध्यान है, न देश का ध्यान है। ऐसे लोगों को तत्काल इन लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके इनको लोकसभा से ही बहिष्कृत कर देना चाहिए। मेरा ये जितने भी विपक्ष के इस समय के लोग हैं, प्रथम तो हमारा एल ओ पी है, एल ओ पी के खिलाफ ही कार्रवाई करनी चाहिए।
कौन कौन से ऐसे लोग हैं आपको लगता है?
जो इस देश की संसद को नहीं चलने देना चाहता है, जो केवल अपनी बात कहता है और बात सुनना नहीं चाहता है। लोकसभा और राज्यसभा दो हमारी इतनी सबसे बड़ी संस्थाएं हैं, इनमें हम अपनी बात कहने के लिए ही चुने गए हैं। जब हम अपनी बात कहेंगे और किसी की बात सुनेंगे नहीं तो इस लोकसभा और राज्यसभा का औचित्य क्या रह जाएगा। ये लोकसभा और राज्यसभा की मर्यादा को भंग कर रहे हैं, इनके खिलाफ एक कानूनी कार्रवाई करना चाहिए। सारे जो इस समय सत्ता में बैठे लोग हैं, उन लोगों की एक जिम्मेदारी है कि वो केवल सत्ता नहीं चला रहे हैं, वो इस देश के आम गरीब नागरिकों के हितों के लिए ही चुने गए हैं। वो नहीं हो पा रहा है क्योंकि आप कहना चाहते हैं और सुनना नहीं चाहते हैं। कहिए भी और सुनिए भी, और फिर जो समाज तय करे कि ये होना चाहिए, यही सबसे ज़्यादा उचित मैं समझता हूँ।
क्या आपको भी ये लगता है कि ये लोग कहना तो चाहते हैं, अपनी बात कहते हैं जरूर, लेकिन सुनना नहीं चाहते और ना ही हिंदू हितों की बात करना चाहते हैं?
अब हिंदू हितों के बाद अब ये bangladesh में जो भी महिलाओं के साथ जो भी अत्याचार हुआ ये बहुत गलत हुआ। इसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों को मिलकर एक साथ आवाज़ उठानी चाहिए और जो भी यथासंभव मदद हो वो करनी चाहिए। और हमारे सी एम योगी आदित्यनाथ और नरेंद्र मोदी जी ये सब मिलकर ज़रूर करेंगे। वहाँ के लिए बहुत दुख है हम लोग।
लेकिन जब भी मुस्लिमों के हितों पर कोई भी अत्याचार होता है तो विपक्ष एकजुट हो जाता है।
सर इन लोगों का वोट बैंक है, इनका जो इनका जो बैकग्राउंड है वो भी कहीं ना कहीं मुस्लिमों से अटैच हुआ है, तो इसीलिए ये लोग जो है उसमें नहीं करते। बाकी वोट बैंक की राजनीति है सर, लेकिन अपना जो है हिंदुत्व तो सर बढ़ रहा है आगे। और नरेंद्र मोदी जी ने बताइए इस बार जो है अयोध्या में जो भी राम मंदिर जो बनवाया है वो कोई बनवा ना पाया आज तक सरकार, लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने वो कार्य किया है। तो bangladesh में जो भी हो वो सत्ता और विपक्ष दोनों को मिलकर एक साथ करना चाहिए, आवाज़ उठानी चाहिए।
सत्ता और विपक्ष को मिलकर के आवाज़ उठानी चाहिए। चाचा, आपको क्या लगता है कि जब कभी मुसलमानों के हितों की बात होती है तब सब विपक्ष एक हो जाता है?
हमने तो कुछ इसके बारे में मालूम नहीं है।
क्या नहीं, आपको लगता नहीं है कि जब कभी बात हिंदुओं पे हमले की बात होती है, bangladesh में हमला हो रहा है हिंदुओं पर, कोई बोल ही नहीं रहा है?
ये तो सही है कि वो जो हमला हो रहा, हिंदू फंसे हैं वहाँ, उनको निकालने की बात हो ही रही थी। अब पता नहीं निकले कि नहीं निकले अभी। भाई अब उनकी लोगों की राजनीति है, ये तो नेता लोग बता सकते हैं।
आपको लगता है कि वोट बैंक के लिए ऐसा है?
अब भाई हम ये नहीं कह सकते हैं।
कानपुर के लोग हैं, कानपुर के लोगों को आपने सुना जिनकी अलग अलग राय है। उनका कहना यह है कि हिंदू हितों की जब बात होती है तब विपक्ष बिखरा हुआ नजर आता है, विपक्ष के लोग बोलते नहीं हैं, लेकिन मुसलमानों पर जब भी कोई आँच आती है तो वो एकजुट हो जाते हैं और आवाज़ उठाते हैं। इसका एक प्रमुख कारण ये है कि हिंदू एकजुट होकर के वोट नहीं करता, हिंदुओं में बिखराव देखने को मिलता है। वीडियो जर्नलिस्ट सिंह के साथ श्याम तिवारी, News State Kanpur.